हमारे साथ जूरे रहने के लिए स्मार्ट गयान चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकर को दवाना मत भूलिए क्या आपके भी फोन में इंस्टाग्राम एप ओपन नहीं हो रहा है क्या आप चाना चाहते कि इंस्टाग्राम के ओपिनिग प्रोब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं कैसे सही कर सकते हैं तो फिर ये विडियो देखते रहिए आज के इस वीडियो में आप सभी को step by step बताऊंगा कि Instagram open नहीं हो रहा है तो इस problem को कैसे बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं इसके लिए बहुत ही आसान तरीका है सबसे पहले आप अपने play store को open कर लिजिए play store open हो चुका है उसके बाद यहां से आपको एक बार search कर लेना है लिख करके Instagram Instagram लिख करके आप search कीजिए Instagram लिख करके search करने के बाद ये Instagram app आ जाएगा अब यहां से आपको एक बार check कर लेना है कि Instagram में कोई भी update तो नहीं आया हुआ है अगर Instagram में कोई भी update आया हुआ है तो आप एक बार update कर लीजिए क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमारा Instagram जो हो ओल्ड वर्जन का हो जाता है पूराने वर्जन का जिस वैसे हमारा Instagram ओपे नहीं हो पाता है तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा Instagram जो हो अपडेट हो चुका है उसके बाद हमें Instagram एप को open करके देखना है अगर Instagram एप open हो जा रहा है तो फिर ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो फिर आपको क्या करना है एक और सेटिंग है आपको Instagram पे long press करके रखना इस तरह से जैसे ही आप long press करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको एक option खुल करके आएगा आप इन्फो देख सकते हैं आपर आप इन्फो का option खुलेगा इस पर क्लिक कर दीचे आप चाहे तो Instagram के setting से भी जा करके एप इन्फो में आ सकते है Instagram के उसके बाद यहाँ पर आपको force stop पे एक बार क्लिक कर देना है ओके पर क्लिक कर देना है यहाँ पर नीचे एक option देखेगा storage and catch इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद clear catch पर क्लिक कर देंगे ध्यान रखिए कि आप clear storage पर क्लिक मत किजिएगा नहीं तो आपका Instagram जोई वो लोग आउट हो जाएगा और फिर से आपको ID और passport डालके login करना पड़ है कोई भी हमें दिक्कत नहीं आ रही है तो इसी तरह से आप अपने Instagram के opening problem को सभी कर सकते हैं ठीक कर सकते हैं